Good morning students. Today we are going to study GK. In GK we are going to study months of a year. बच्चों, आप साल में बारह महीने होते हैं, ये आप जानते होंगे। बारह महीने जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का नाम भी जानते होंगे। इसमें से कुछ बच्चों को स्पेलिंग भी आता होगा और आप लोग ये ज़रूर जानते होंगे कि फ़र्स्ट मंथ कौन है, सेकंड मंथ कौन है। जो नहीं जानते वो आज श्योर हो जाएँगे। आज ये आपका पढ़ना बहुत आवश्यक है क्योंकि स्टैंडर्ड वन के बच्चों को जनवरी टू दिसंबर स्पेलिंग याद होना चाहिए और ये समझना चाहिए कि अभी कौन सा मंथ चल रहा है, डेट हम लोग क्यों देते हैं। अभी फरवरी चल रहा है, फरवरी में कभी 28 डेज होते हैं, कभी 29 डेज होते हैं। तो ये क्यों होते हैं, ऐसे डे को क्या कहते हैं, ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग फर्स्ट मंथ से शुरू करते हैं अब अपनी पढ़ाई। January is the first month of the year. January has 31 days. January year का पहला महीना है और इसमें 31 दिन होते हैं। February, February is the shortest month of the year. Second month है फरवरी और ये सबसे शॉर्टेस्ट मंथ है क्योंकि इसमें 28 डेज होते हैं और हर चौथे साल 29 डेज का होता है। ये जो एक्स्ट्रा डे होते हैं इसको लीप ईयर कहते हैं। तो आप समझ गए, it is the second month of the year and it's very special. February has 28 days usually, but every 4 years it has gone one more day to end up with 29. This extra day is called leap day. ये एक दिन जो अधिक होते हैं हर चौथे साल, इसे लीप डे कहा जाता है। अब थर्ड मंथ, थर्ड मंथ क्या है? March, the spring month. It has 31 days. March में 31 डेज होते हैं और स्प्रिंग का मौसम शुरू होता है, वसंत ऋतु शुरू होता है।
और अप्रैल अप्रैल ये चौथा महीना है। अप्रैल हैज़ थर्टी डेज़, इसमें तीस दिन होते हैं। बच्चों, हम लोग का न्यू सेशन भी अप्रैल से शुरू होता है और फर्स्ट अप्रैल को अप्रैल फूल मनाया जाता है और बच्चे पास होकर के नए क्लास में जाते हैं, बहुत खुशी रहते हैं, उनका बुक खरीदाता है, उनका न्यू ड्रेस बनता है। उस समय ना ज़्यादा जाड़ा का मौसम रहता है, ना ज़्यादा गर्मी का मौसम रहता है और ये पढ़ने का अच्छा समय रहता है। उसके बाद मई, मई पांचवा महीना है साल का। It's the fifth month of the year and it has thirty one days. May month में थर्टी वन डेज रहते हैं। मई में गर्मी बढ़ जाती है, धीरे धीरे गर्मी का एहसास होने लगता है। मई हम लोग के न्यू सेशन का सेकंड मंथ रहता है। उसके बाद अब जून देखते हैं। जून तक गर्मी बहुत बढ़ जाती है। June has thirty days and it's just in the middle of the year. जून में गर्मी ज़्यादा होने लगता है और मई के सेकेंड वीक से गर्मी छुट्टी शुरू हो जाती है, जो जून सेकेंड वीक तक रहता है। जून गर्मी बढ़ी रहती है, लेकिन पंद्रह दिन के बाद धीरे धीरे बरसात आने लगता है और जून के एंड में पानी बरसना शुरू होता है और जुलाई में पूरा बारिश होता है। जुलाई सातवां महीना है विथ थर्टी वन डेज और जुलाई में बरसात का मौसम होता है और जुलाई में हमारा स्कूल खुला रहता है। जुलाई में छुट्टी बहुत कम है, ये पूरा मेहनत करने का मंथ है। और उसके बाद अगस्त, अगस्त में फिफ्टींथ अगस्त को हम लोग इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं। ये थर्टी वन डेज का रहता है और अगस्त में भी बरसात का मौसम रहता है। September, it's the ninth month of the year and it has thirty days. अब हम लोग सितंबर मंथ पर पहुंच गए हैं, ये नौवां मंथ है और इसमें तीस दिन रहते हैं। और इसमें मौसम कैसा रहता है? बरसात का मौसम रहता है और इसके बाद धीरे धीरे ठंडा आना शुरू होता है। उसके बाद अक्टूबर, ये दसवां महीना है और इसमें इकतीस दिन होते हैं। और उसके बाद नवंबर, नवंबर में पूरा ठंडा आ जाता है। ये ग्यारहवां महीना है और इसमें तीस दिन होते हैं। उसके बाद लास्ट मंथ कौन है? ट्वेल्थ मंथ। ट्वेल्थ मंथ है दिसंबर। दिसंबर के स्पेलिंग क्या है? D E C E M B E R. इस तरह करके आप लोग को बारहवें महीने का स्पेलिंग याद करना है और ये बारहवां मंथ है, ये लास्ट मंथ है और इसमें थर्टी वन डेज होते हैं। इस समय ठंडा का मौसम आ जाता है। तो समझ में आ गया बच्चों आप लोगों को। बच्चों, आप लोग TWELVE MONTHS OF A YEAR याद कीजिएगा, names and spellings. That is your homework. Thank you.